हाँ, मोलस्क में हम लोगों ने रिस्पायरेटरी सिस्टम के बारे में पढ़ा था कि रिस्पायरेटरी सिस्टम जो उसका होता है वो गिल्स के द्वारा होता है, जो एक्वेटिक अधिकांशतः चूंकि एक्वेटिक होते हैं। कुछ में जो है ना आपका वो आप विशेष स्ट्रक्चर होता है जो कि वो टेस्टियल फॉर्म में लंग्स के रूप में काम करता है। यहाँ पर आ, कुछ फिगर भी हम लोग देखे थे मोलस्क का। एक फिगर था ये बॉडी प्लान था मोलस्क का, जो बताए थे आपको कि हाइपोथेटिकल है। इसको थोड़ा रंगीन रूप में देखते हैं, कंप्यूटराइज फॉर्म में अगर देखें तो ये आपको विशेष इसमें रचना नजर आएगा। इसमें आप देख रहे होंगे आ, कि ये कंप्यूटराइज टाइप का है और इसमें आपको सब जो आपका जहां जहां जो रचना है उसका क्लियर कट नजर आ रहा होगा। सबसे ऊपर में देखते हैं सेल है, उसके नीचे में एक सेल जो है ना वो कवच हो गया जो ऊपर में होता है, उसके नीचे एक पतला सा एपिथेलियम होता है जिसको मेंटल बोलते हैं, और ये जो आपका सेल बनता है वो मेंटल के सिक्रीशन से बनता है। इसके बाद आप गोनड देख रहे होंगे इसमें, हम्म, गोनड मतलब कि वैसा अंग एनिमल्स में जहां पर गैमिट बनता है। उसके बाद आपको डॉर्सल साइड में ही हार्ट नजर आ रहा होगा, ठीक है, ये आपका ब्लड पंप करता है और हार्ट जो है ना उसके जस्ट नीचे आप देख रहे होंगे सिलोम है आपका लेबलिंग किया हुआ। सिलोम के बारे में आपको बताए थे कि सिलोम जो इसका होता है वो आपका क्या हो जाता है, वो कॉन्साइज हो जाता है और कुछ रीजन में ही पाया जाता है, जैसे कि हार्ट के चारों तरफ या गोनट के चारों तरफ, ऐसा हम लोग पीछे देखे थे और बोले भी थे। अगला देखिए नीचे में आप आते हैं तो स्टोमक वहां पर है, डाइजेस्टिव ग्लैंड्स है। डाइजेस्टिव ग्लैंड्स में आपको बताए थे कि हिपैटोपेनक्रियाज इसको बोलते हैं, चूंकि ये आपका लीवर और पेनक्रियाज दोनों के रूप में काम करता है। स्टोमक है इसका, ओसोफेगस, नर्व, नर्व रिंग के बारे में देख लीजिए, यहाँ पर नर्व रिंग है आगे में और चारों तरफ से घेरे हुए है डाइजेस्टिव सिस्टम को, हाँ रिंग के रूप में, और उसके बाद उससे नर्व कॉर्ड निकला हुआ है जो कि वो पीछे तक गया है फुट में। नेक्स्ट बात करते हैं हम रेडुला आपको बताए थे। रेडुला क्या होता है, तो वो आपका फाइल नुमा रचना होता है जिसपे जो है ना वो एडेस जो कोरोसिव का काम करता है, कोरोजन में करने में मदद करता है, मतलब खुरचने में मदद करता है। उसके बाद नीचे माउथ था, ओपनिंग को माउथ बोल रहे हैं। फुट आपका लेबलिंग है, नीचे से देख सकते, नर्व कॉर्ड आपको बताए थे। इंटेस्टाइन इसका है समानता स्ट्रेट होता है, यहाँ पर जो है ना चूंकि ये आपका अपने बॉडी को सिकुड़ा दिया है, कॉन्स्ट्रिक्ट किए हुए है, तो इसका जो है ना इंटेस्टाइन आपको उलझा हुआ जैसा नजर आ रहा है। गिल्स आपको नजर आ रहा होगा मेंटल कैविटी में। हम्म, ये आपका जो पत्ती नुमा रचना नजर आ रहा है वो गिल्स है। आ, उसके बाद रीनल पोर है जिसके द्वारा जो है ना वो आपका नेफ्रिडिया बाहर खुलता है, और एनस है जिसके द्वारा डाइजेस्टिव सिस्टम जो है ना वो अपने आप को बाहर की तरफ खोलता है, पीछे की तरफ बैक में। ये कुछ आपको एक रचना नजर आ रहा था सिंप्लीफाइड करके एक मोलस्क में, वो कंप्यूटर टाइप के में। एक और फिगर देख लेते हैं इसी में थोड़ा सा और जो थोड़ा विभिन्नता दिखाता हो। नेक्स्ट करते हैं हम, आगे बात करते हैं। नेक्स्ट है, यहाँ पर देखिए थोड़ा सा उसको और ज़्यादा ओपन टाइप का करके देखा गया है इंटरनल स्ट्रक्चर को। इसमें और ज़्यादा क्लियर आपको नज़र आ रहा होगा, डाइजेस्टिव ग्लैंड्स जो है ना वो आपको नज़र आ रहा होगा, मेंटल है, हाँ ये जो है ना मोलस्क है, ऊपर में सेल देख रहे होंगे आप जो है ना वो आपका परत के रूप में है, ऊपर में जो है ना वो रिंग रिंग जैसा कुछ नज़र आ रहा है सेल पर। नेफ्रिडियम इसमें नज़र आ रहा होगा आपको, सिलोम है जिसमें हर्ट है आपका, गोनट्स है, मेंटल कैविटी वगैरह, ये आपको यहाँ पर नज़र आ रहे होंगे। लेकिन इसमें उस सब के अलावे एक रचना और नज़र आ रहा होगा कि फूट जो है ना उसमें आपको मसल्स नज़र आ रहे होंगे। ये रिफ्रैक्टर मसल्स होता है जो फूट को आगे बढ़ने में मदद करता है और उसको फैलने मतलब पीछे करने में, बैक करने में मदद करता है। बाकी सारे स्ट्रक्चर तो करीब करीब हम लोग पीछे देखे थे। नर्व कॉलर क्या है भाई, तो नर्व जो है ना वो आपका इंटेस्टाइन को घेर के रखता है स्टोमक के आगे में, ओसोफेगस के पास, तो वो उसको कहते हैं नर्व कॉलर हेड रीजन में। ठीक है, अब आगे बढ़ जाते हैं, सर्कुलेटरी सिस्टम का बात करते हैं इसका, Mollusca. Mollusca जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है ओपन टाइप का होता है, लैकुनेट टाइप का होता है। लैकुने आपको बताए थे कि ब्लड फील्ड स्पेस होता है जिसमें ब्लड होता है और ऑर्गन्स डूबे होते हैं, तो इसका ओपन टाइप का है। ओपन टाइप का मतलब क्या है कि ब्लड जो है वो ब्लड वेसल से बाहर ब्लड फील्ड कैविटी में जाता है। लैकुनेट टाइप है मतलब यहाँ लैकुना पाया जाता है। इसमें डोर्सल साइड में हार्ट पाया जाता है पेरिकार्डियल चैम्बर में, और उसमें कुछ ब्लड वेसल्स होते हैं और कुछ साइनसेस होता है। यूजुअली इसमें हीमोसाइनिन जो है ना वो आपका रिस्पायरेटरी पिगमेंट के रूप में पाया जाता है, जो कॉपर मौजूद होने के कारण ब्लू रंग का होता है।
रेयरली इसमें हीमोग्लोबिन भी कुछ एक में देखा गया है, कुछ कुछ एक में आपको हीमोग्लोबिन भी रिस्पायरेटरी पिगमेंट के रूप में पाया जाता है। हाँ, ध्यान रखिएगा, हार्ट जो होता है डोर्सल साइड में होता है, पेरिकार्डियम चैम्बर में आ, कुछ ब्लड वेसल्स होते हैं और ब्लड साइनसेस होता है। एक्सक्रीटरी सिस्टम जो होता है वेल डेवलप होता है और इसमें एक्सक्रीशन जो होता है कुछ एक स्ट्रक्चर्स के से होता है जो निम्नलिखित हैं। पहला है गिल। गिल जो होता है वो आपको नाइट्रोजनस वेस्ट को रिमूव करता है रिस्पायरेशन के साथ साथ, मतलब कि गैस के साथ साथ वो जो गैसेस होते हैं respiratory gases O two C O two, उसके साथ साथ वो थोड़ा जो नाइट्रोजनस वेस्ट है उसको भी अलग करता है, उसको भी हटाता है। नेक्स्ट जो बात करते हैं यहाँ पर किडनी के बारे में। किडनी जो यहाँ होता है समानतः मेटानेफ्रिडिया कहलाता है, आ, लेकिन कुछ जो आपके होते हैं उसमें नेफ्रिडिया भी पाया जाता है। मतलब यहाँ पर जो सैक नुमा जो किडनी होता है वो नेफ्रिडिया मेटानेफ्रिडिया के रूप में होता है और मेटानेफ्रिडिया ही कुछ में ऑर्गन ऑफ बोजेनस कहलाता है या कैवर्स ऑर्गन भी कहलाता है। ये जो आपका इसका जो एक्सक्रीटरी सिस्टम है वो ओपन कहाँ होता था, पीछे अभी हम लोग फिगर में देखे थे, मेंटल कैविटी में ओपन होता था एक्सक्रीटरी पोर के मदद से। और इसका जो एक्सक्रीटरी मैटर होता है समान एक्वेटिक में एन एस थ्री होता है, जबकि जो टेरेस्ट्रियल होते हैं उसमें यूरिक एसिड होता है। यहाँ पर ध्यान रखिएगा इसका जो प्रमुख एक्सक्रीटरी ऑर्गन है वो मेटानेफ्रिडिया है, वो ध्यान रखिएगा मेटानेफ्रिडिया इसका प्रमुख आपका एक्सक्रीटरी वेस्ट एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, ठीक है। नेफ्रिडिया जो है ना वो कुछ में पाया जाता है, इसलिए यहाँ पर नेफ्रिडिया भी लिखे हैं। आगे बढ़ते हैं हम, नर्वस सिस्टम जो इसका होता है वो आपका तीन पेयर गैंग्लिया का बना होता है, जो कि सेरिब्रल होता है, मतलब कि माउथ के ऊपर में वहां पर हम देखे थे, या फिर पेडल होता है दूसरा। पहला हो गया आपका सेरिब्रल, मतलब कि माउथ के ऊपर में हेड रीजन में, दूसरा हो गया पेडल जो फुट रीजन में था, और तीसरा होता है विसरल जो विसरल मांस में होता है। हाँ, ऐसे एक और गैंग्लिया पेड़ भी पाया जाता है, लेकिन ये तीन जो है ना करीब करीब सब में पाया जाता है, कुछ में प्लूरल भी पाया जाता है चौथा के रूप में। ये सारे के सारे जो गैंग्लिया होते हैं वो आपस में इंटरकनेक्टेड होते हैं कनेक्टिव से और कॉमिस्योर से। आपके मन में आ रहा हो कि कनेक्टिव और कॉमिस्योर क्या है? देखो, अगर एक ही जैसा गैंग्लिया होगा तो उसको जो जोड़ने वाला धागानुमा रचना होता है उसको कॉमिस्योर कहते हैं। तो सिमिलर आपका गैंग्लिया को जो कनेक्ट करता है उसे कहते हैं कॉमिस्योर। लेकिन जो डिसिमिलर गैंग्लिया का, हम्म, कुछ बड़ा छोटा गैंग्लिया को आपस में जोड़ रहा है, मतलब अलग-अलग प्रकार के गैंग्लिया को जो जोड़ता है आपस में, उसको कनेक्टिव कहते हैं। तो वैसा आपका धागा, अम, नर्व कॉर्ड जो डिफरेंट आपके, उम, गैंग्लिया को आपस में जोड़ता है, डिफरेंट साइज के, अ, गैंग्लिया को आपस में जोड़ता है, उसको कहते हैं कनेक्टिव। लेकिन जो एक ही प्रकार के गैंग्लिया को, समान प्रकार के गैंग्लिया को आपस में जोड़ता है, उसको कहते हैं कॉमिस्योर। अब हम आगे बढ़ते सेंस ऑर्गन पर। सेंस ऑर्गन जो होता है इसमें आई के रूप में होता है, टेंटिकल्स के रूप में होता है। टेंटिकल्स जो होता है वो टेक्टाइल में मदद करता है, टच करने, टच करके पता लगाने में मदद करता है। स्टेटोसिस्ट होता है जो कि इक्विलिब्रियम में मदद करता है और ये समानतः फुट रीजन में पाया जाता है। साथ ही साथ ऑस्फेरिडिया होता है जो कि टेस्ट में मदद करता है, अर्थात केमिकल नेचर जो होता है वाटर का, या जो आप जो पदार्थ उसके पास आते हैं उसका केमिकल नेचर बताता है, अर्थात कीमोरिसेप्टर है। कौन? ऑस्फेरिडिया। नेक्स्ट है रिप्रोडक्शन। यहाँ पर एक दो चीज है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। आई के बारे में लिखे हैं कि आई जो होता है एक विशेष स्टॉक पर पाया जाता है जिसे ओमाटोफोर कहते हैं। तो ये आई, आई जो है ना, ये आई जो है वो एक विशेष स्ट्रक्चर पे पाया जाता या, या विशेष स्टॉक पर पाया जाता है जिसे कहते हैं ओमाटोफोर, ओमैटोफोर। नेक्स्ट है रिस्पायरेशन, मतलब आई के स्टॉक को ओमेटोफोर कहते हैं। नेक्स्ट है रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन जो होता है केवल सेक्सुअल टाइप का होता है, समानता ये डायोसिस प्रकार का होता है। डायोसिस का मतलब आपके दिमाग में आना चाहिए कि मेल और फीमेल अलग-अलग पर, मतलब कि यूनिसेक्सुअल। नेक्स्ट डायोसिस जो होता है उसका कुछ उदाहरण था, पाइला, सिपिया, लोलिगो, ऑक्टोपस। लेकिन कुछ जो होते हैं हर्माफ्रोडाइट या मोनोसियस होते हैं। हर्माफ्रोडाइट या मोनोसियस का मतलब क्या है? केवल एक, एक ही ऑर्गेनिज्म पर दोनों के दोनों सेक्स ऑर्गन। और जो समानतः मोनोसियस होते हैं वो भी अधिकांशतः प्रोटैंड्रिक होते हैं। प्रोटैंड्रिक आपको पीछे भी बताए थे। प्रोटैंड्रिक, प्रो मतलब पहले, एंड्रिक मतलब मेल सेक्स ऑर्गन। तो वैसा आपका मोनोसियस जिसमें मेल सेक्स ऑर्गन जो होता है पहले मैच्योर करता है उसे कहते हैं प्रोटैंड्रिक। प्रोटैंड्रिक का मतलब male sex organ mature first.
ठीक है। By, in by in a bisexual condition, in bisexual condition when, uh, uh, male sex organ, uh, mature first called protandric. और अगर यही फीमेल सेक्स ऑर्गन पहले मौजूद अथी मैच्योर कर जाता तो इसको कहते प्रोटोगाइनी। लेकिन यहाँ पर जो कंडीशन होता है मोनोसियस में वो आपका सामान्यतः प्रोटेंड्रिक होता है। इसका कुछ एग्जाम्पल्स लिखे हैं, हाँ, एफ आई, एप्लाइसिया, डोरिस, ये सब में जो है ना ऐसा होता है। मोलस्क जो होता है सामान्यतः वो भी पेरस होता है, अंडा देने वाला होता है, लेकिन कुछ एक जो होते हैं वो आपके भी पेरस भी होते हैं, ठीक है। इसमें दोनों तरह का, इसमें दोनों तरह का एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों तरह का ये फर्टिलाइजेशन होता है। लेकिन जो एक्सटर्नल आपका होता है वो आपका कम कॉमन है, ज़्यादा कॉमन कौन है? इंटरनल। मतलब इसमें मुख्यतः कौन सा होता है fertilisation? Internal fertilisation common type का फर्टिलाइजेशन है। डेवलपमेंट जो इसमें होता है या तो डायरेक्ट होता है या इनडायरेक्ट होता है। अगर थोड़ा बहुत भी आपको याद होगा, डायरेक्ट का मतलब बताए थे कि जिसमें कोई लार्वा नहीं बनता, और इनडायरेक्ट का मतलब होता है जिसमें लार्वा बनता है। समानतः इनडायरेक्ट जो होता है ना वो ज़्यादा कॉमन टाइप का है, मतलब सामान्य अधिकांश में कैसा होता है, इनडायरेक्ट टाइप का ही होता है। ज़्यादा कॉमन कौन है इसमें डेवलपमेंट? इनडायरेक्ट टाइप का डेवलपमेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है, इसमें एग्जाम्पल्स कुछ लिखे हैं। डायरेक्ट का जो उदाहरण है लॉलिगो में मिलेगा, सिपिया मिलेगा, ऑक्टोपस है, इन सब में डायरेक्ट आपका होता है डेवलपमेंट, मतलब बगैर, बगैर लार्वा के बने हुए, हाँ, बिना बगैर लार्वा के बने हुए इसमें क्या होते हैं आपके डेवलपमेंट होता है। जबकि कुछ जो है जैसे ट्रोचोफोर है, वेलिगर है, जिसे वेलिगर में है, या ग्लो ग्लोचिडियम है, ये सब में क्या होता है एक लार्वा पाया जाता है जिसके द्वारा, सॉरी ये क्या बोले, ये, ये, कुछ जो है जैसे यूनियो है, पाइला है, ये सब में जो है ना वेलिगर, ग्लोचिडियम या ट्रोचोफोर लार्वा के द्वारा होता है। ये क्या है, फ्री स्विमिंग लार्वल स्टेज है जो आपके, अ, आपका स्वतंत्र रूप में बाहर में तैरता रहता है। कौन कौन, ट्रोचोफोर हो गया, वेलिगर हो गया, ग्लोचिडियम हो गया, ये अलग अलग ऑर्गेनिज्म में ये क्या है, लार्वल फॉर्म है। वेलिगर है पाइला में कॉमन, हाँ, ग्लोचिडियम है यूनियो में, और ट्रोचोफोर जो है ना वो आपका जो प्रिमिटिव फॉर्म है उसमें होता है।
मतलब ये आपका ट्रोचोफोर लार्वा का बनना इसमें मोलस्क में ये प्रमाणित करता है कि ये जो है आपका एनेलिडा से डेवलप हुआ है, क्योंकि ट्रोचोफोर जो है वो एनेलिड का प्रमुख लार, लार्वा है, मतलब कि एनेलिड में ही प्रमुखता बनता है। तो कुछ जो आपके प्रिमिटिव होते हैं मोलस्क उसमें ट्रोचोफोर बनता है, लार्वा के रूप में पाया जाता है। और तो और कुछ ऐसे भी आपके मोलस्क हैं जो इक्टोपारासाइट्स के रूप में होते हैं और मछली के जो है ना समांतर मछली में पाए जाते हैं, जैसे पाइला है, एप्लाइसिया है, ये जो है ना मछली पे इक्टोपारासाइट्स के रूप में भी इनका लार्वा पाया जाता है, लार्वा पाया जाता है, ध्यान रखिएगा। समानतः लार्वा जो होता है फ्री स्विमिंग लार्वल स्टेज के रूप में रहता है, लेकिन कुछ जो लार्वा होता है कुछ ऑर्गेनिज्म का वो आपका पैरासाइट्स के रूप में, इक्टोपारासाइट्स के रूप में भी मछली पे पाया जाता है। फ्री स्विमिंग में उदाहरण देखिए पाइला वगैरह में आपको देख रहे थे हम यूनियो में, लेकिन इक्टोपारासाइट्स के रूप में भी पाइला और एप्सिया में हो सकता है, उसका लार्वा आपका फिश पे रह सकता है किस रूप में, इक्टोपारासाइट्स के रूप में। अब इसका यूनिक फीचर्स देखते हैं। यूनिक फीचर्स जो है इसका, बॉडी डिवाइडेड होता है तीन रीजन में, हेड, विसरल मास और फुट के रूप में। दूसरा बात है कि इसमें आपका जो मेंटल होता है वो बॉडी के ऊपर ऊपर पाया जाता है। मेंटल एक लेयर होता है जो बॉडी के ऊपर पाया जाता है। नेक्स्ट, मेंटल कैविटी पाया जाता है जिसमें एनल, एक्सक्रीटरी और जेनाइटल अपर्चर्स खुलते हैं। कैलकेरियस सेल पाया जाता है बॉडी के चारों तरफ या बॉडी के बाहर में, अधिकांश में, हाँ सब में तो नहीं बोलेंगे, लेकिन अधिकांश में जो है ना वो कैलकेरियस सेल पाया जाता है। नेक्स्ट है, इसमें एक खुरचने वाला स्ट्रक्चर पाया जाता है, खरोचने वाला एक स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसे रेडुला कहते हैं, रास्पिंग ऑर्गन। और ये क्या करता है, बकल कैविटी में भोजन लेने के समय या भोजन के लिए जो सामने सबस्ट्रेटम पे भोजन है या किसी और चीज पर है तो उसको खुरच के लेने में मदद करता है, मतलब भोजन को प्राप्त करने में मदद करता है खुरच कर। तो ये कुछ है कि यहाँ पर यूनिक फीचर था। एक तो था कि बॉडी इसका डिवाइड होता है, दूसरा है इसमें मेंटल पाया जाता है, तीसरा है कि मेंटल कैविटी होता है जिसमें एनल, एक्सक्रीटरी और जेनाइटल अपर्चर्स खुलते हैं या पाए जाते हैं। और चौथा था कि इसमें कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ सेल पाया जाता है बॉडी के चारों तरफ अधिकांश में, और तो और रेडुला पाया जाता है रास्पिंग ऑर्गन के रूप में। ये हम लोग कुछ इसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर देख रहे थे यूनिक फीचर्स के रूप में।
आगे बढ़ते, अब कुछ कॉमन नाम है और उदाहरण है। कॉमन नाम में है एप्लाइसिया, जिसको हम लोग एक उदाहरण में है एप्लाइसिया, जिसको हम लोग कॉमन नाम के रूप में सी हेयर कहते हैं। तो सी हेयर जो है ना, ध्यान रखिएगा, एक तरह का मोलस्क है। सी माइस, जिसको हम लोग चाइटन कहते हैं या काइटन कहते हैं, इसको चीटो प्लूरा भी कहते हैं, ये सी माइस कहलाता है। इसी तरह से सबका जो है ना वो आपका नाम दिया हुआ है। आ, आप थोड़ा सा इसका कॉमन नेम और एग्जाम्पल्स जो हैं उनके कॉमन नेम को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। कटल फिश किसको बोलेंगे, डेविल फिश किसको बोलते हैं, सीपिया को कटल फिश बोलेंगे, ऑक्टोपस को डेविल फिश बोलेंगे, लॉलिगो को सी स्क्विड बोलते हैं, नियोप्लिना को एंसिस्टर एंसिस्ट्रल मोलस्क कहते हैं। नेक्स्ट है, हाँ, फोलास को रॉक बोरर कहते हैं, पाइला को एप्पल स्नेल कहते हैं, टिरिडो को सीप वॉर्म। इस तरह से जो है ना ढेर सारा है, आप थोड़ा सा इसको देख लीजिएगा, अच्छा रहेगा सबका कॉमन नेम के रूप में। डेंटेलियम को टस्क सेल कहते हैं, मतलब हाथी के दांत के जैसा उसका सेल होता है। ये इस तरह से जो है ना आप यहाँ पर देख लीजिएगा। रेजन रेजर कार्म है उस, काम नाम है उसका, रेजर सेल या razor calm, C A L M, calm, ठीक है। थोड़ा सा इसको आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट हम बात करते, आगे बढ़ते और नेक्स्ट देखते हैं हम अब क्लासिफिकेशन पे। क्लासिफिकेशन जो होता है इसमें इसको समानतः सिक्स क्लास में बांटा जाता है सेल कवच के आधार पर और उसके फूट के आधार पर। पहला जो है वो है मोनोप्लेकोफोरा। मोनोप्लेकोफोरा जो होता है उसमें बॉडी जो होता है फ्लैटेंड होता है, बायलैटरली सिमेट्रिकल होता है और ओवल होता है, चपटा और ओवल, ध्यान रखिएगा। मेटामेरिक सेगमेंटेशन होता है इसमें आ, कुछ ऑर्गन्स में, और ये माना जाता है कि ये एनालिड का कैरेक्टर रखता है। क्योंकि मेटामेरिक जो सेगमेंटेशन था वो एनालिड में पाया जाता था। अगर आपको याद हो तो आपको बताए थे कि मेटामर्स पाए जाते थे एनालिड्स में, ठीक है। तो ये एनालिड कैरेक्टर है इसमें मेटामेरिज्म का पाया जाना। नेफ्रीडिया पाया जाता है जो कि एनालिडा का कैरेक्टर है। इसमें एक और कैरेक्टर एनालिडा का है, वो है नेफ्रीडिया का पाया जाना। लेकिन इसमें मेंटल का पाया जाना, सेल का पाया जाना, फूड का पाया जाना, ये सब आपका मोलस्क का कैरेक्टर है। इसमें समानतः हम लोग रेडुला देखते हैं और ये यूनिसेक्सुअल होता है, बैक जिसमें जो आपका लार्वा बनता है वो ट्रोचोफोर लार्वा है। ये भी एक कैरेक्टर है एनालिड का कि ट्रोचोफोर लार्वा पाया जाता है इसमें। तो कुछ इसमें एनालिड का कैरेक्टर आपको नजर आता है और कुछ जो कैरेक्टर्स होते हैं वो मोलस्क के नजर आते हैं। इसका कॉमन उदाहरण है नियोप्लीना। नियोप्लीना ग्लैथिया यहाँ पर लिखे हैं, ये लिविंग फॉसिल्स है और ये कनेक्टिव लिंक माना जाता है एनालिड्स और मोलस्क के बीच में। क्यों? क्योंकि इसमें एनालिड्स के भी कैरेक्टर्स हैं और किसके हैं, मोलस्क के भी कैरेक्टर्स हैं। इसे सबसे प्रिमिटिव मोलस्क माना जाता है और ये देखा जाता है कि ये केवल यही एक मोलस्क है जिसमें सेगमेंटेड बॉडी पाया जाता है और कप और सेल भी पाया जाता है। मतलब सेल भी है और सेगमेंटेड बॉडी है, ऐसा कोई और मोलस्क नहीं नजर आता। तो इसको सबसे प्रिमिटिव मानते हैं और कनेक्टिंग लिंक मानते हैं किसको, न्यूप्लिना को। अगला है पॉलीप्लेकोफोरा। पॉलीप्लेकोफोरा या इसको हम लोग एम्फीन्यूरा भी कहते हैं। इसमें दूसरा क्लास है ये, इसका सारा का सारा जो रिप्रेजेंटेटिव होता है वो मैरीन होता है। हेड जो होता है उसमें आई और टेंटिकल्स नहीं होते। इसका जो सेल होता है डोर्सल साइड में पाया जाता है और वो प्लेट का बना होता है, जिसमें एक से लेके आठ प्लेट्स हो सकते हैं या पीस हो सकते हैं। अगला है, इसमें भी ट्रोचोफोर लार्वा पाया जाता है। इसका उदाहरण है काइटन या चाइटन जिसको बोल रहे हैं। इसको कोट ऑफ मेल भी बोलते हैं। हम्म, चीटोप्लूरा है एक तरह से कहलाता है ये। ये आपके मन में आ रहा होगा कोट ऑफ मेल का क्या मतलब है। रियली में कवच जो होता था, जो, जो वॉरियर होते हैं, लड़ाई लड़ने वाले जो होते हैं लोग, वो कवच पहन के जाते हैं। वो जो कि आपका तार का बना हुआ होता था, लोहा का तार का बना होता था कपड़ा जैसा, वैसा कुछ ये नजर आता है, इसलिए इसको हम लोग कोट ऑफ मेल भी कहते हैं। हम्म, कवच। अगला है स्काइफोपोडा। स्काइफोपोडा जो होता है इसका बॉडी बायलैटरली सिमेट्रिकल होता है और इसमें जो सेल होते हैं वो ट्यूबुलर होता है, जो कि दोनों एंड पर खुला होता है। कुछ हद तक इसका जो सेल होता है टस्क लाइक सेल होता है, या उसको हम लोग टूथ सेल भी कहते हैं। इसमें रिस्पायरेटरी ऑर्गन जो होता है अलग से नहीं होता, मेंटल जो है ना वही रिस्पायरेशन में का काम करता है या रिस्पायरेशन में मदद करता है। इसमें काफ़ी अधिक संख्या में टेंटिकल्स पाए जाते हैं माउथ हेड के रीजन में, माउथ के चारों तरफ, और लार्वा जो इसमें बनता है वो भी ट्रोचोफोर लार्वा होता है। इसमें भी उदाहरण हम लोग देख लेते हैं, डेंटेलियम है कॉमन उदाहरण इसका, जिसको हम लोग एलिफेंट टस्क सेल भी कहते हैं।
नेक्स्ट है गैस्ट्रोपोडा। गैस्ट्रोपोडा जो होता है वो लार्जेस्ट क्लास है Mollusca का। Mollusca का सबसे बड़ा क्लास है गैस्ट्रोपोडा, सबसे ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव इसी में है। बॉडी जो होता है वो आपका यूजुअली बंद होता है यूनिवॉल्व में, जो कि मतलब एक वाल्व होता है जिसमें उसमें बंद होता है और वो स्पाइरली क्वाइल्ड होता है सेल, या टॉर्सन पाया जाता है उस पर, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा ट्विस्ट घुमाव पाया जाता है। ये आपका टेरेस्ट्रियल हो सकते हैं, फ्रेश वाटर में रह सकते हैं या मैरीन फॉर्म में रह सकते हैं। इसका जो हेड होता है उसमें क्लियर कट आई और टेंटिकल्स पाया जाता है। इसका जो फुट होता है फ्लैट होता है और मस्कुलर होता है। इसमें बकल कैविटी जो होता है वो आपका ओडंटोफोर रखता है और साथ ही साथ एक रेड, रेडुला भी होता है, जो कि काइटिनस टीथ आपका पीछे पढ़े थे कि रेडुला जो था वो क्या था, काइटिनस टीथ रखने वाला एक फाइल नुमा रचना था। तो ओडंटोफोर होता है बकल कैविटी में और साथ ही साथ रेडुला होता है जिसमें आपका काइटिनस टीथ पाया जाता है। डेवलपमेंट जो इसमें होता है वेलिगर लार्वा से होता है। यहाँ पर जो डेवलपमेंट होता है वो आपका वेलिगर लार्वा से होता है। इसमें जो शुरुआती जो एम्ब्रियो होता है वो बायलैटरल सिमेट्री दिखाता है, लेकिन जैसे जैसे डेवलपमेंट होता जाता है बॉडी का वो ट्विस्ट करता जाता है, घूमता जाता है और अंततः जो एनस होता है उसी के नज़दीक माउथ आ जाता है। इतना ज़्यादा घुमाव हो जाता है कि जो एनस होता है ना उसके नज़दीक माउथ आ जाता है और, और इसके कारण ये, ये जो आपका बायलैटरल सिमेट्री था इसके लार्वा में वो जो मैच्योर हो जाता है ये तो बॉडी इसका एसिमेट्रिकल हो जाता है। इसका कॉमन एग्जांपल आपको मिलेगा पाइला में, जिसको एप्पल स्नेल कहते, या एप्लाइसिया में जिसको हम लोग सी हेयर कहते। ठीक है, आगे बढ़ जाते। इसमें कुछ हम लोग देखे हैं स्ट्रक्चर। एक, एक और क्लास इसके बाद पढ़ेंगे हम लोग। बाईवॉल्व होता है वो दो, दो तरफ से बंद होता है, सीप जिसको बोलते हैं आप, शायद आपको याद होगा गांव में अगर थोड़ा बहुत भी आप रहे होंगे या नदी वगैरह में गए होंगे या बालू देखे होंगे तो वहाँ पर आपको दोनों तरफ से बंद वाला एक देखे होंगे, वो बाईवॉल्व हो गया। लेकिन उसी में स्नेल्स मिलता है, घोंघा जिसको बोलते हैं, वो आपका यूनिवॉल्व हो गया। देखिए बगल में हम लोग पाइला पढ़े, एक है गैस्ट्रोपोड है, अभी जो गैस्ट्रोपोड पढ़ रहे थे, यूनिवॉल्व इसमें है। देखो पूरा का पूरा बॉडी इसका ट्विस्ट कर जाता है और इतना ज़्यादा ट्विस्ट होता है कि इसका जो आपका माउथ है वो एनस के बगल में आ जाता है, एनस के पास आ जाता है। ये आउटर लिप है, ओपरकुलम है जो खुलता है, और खुलता है तो वो आपका बॉडी बाहर निकलता है, और नहीं तो ये क्या होता है, सब पूरा का पूरा बॉडी एक कड़ा कवच के अंदर बंद रहता है। ये आप देखे होंगे शायद, शंख वगैरह जो है ना इसी में आता है, शंख जो है ना इसी का उदाहरण है। नेक्स्ट जो है ना, नेक्स्ट जो बात हम लोग करते हैं वो आगे बढ़ जाते। पांचवा है क्लास आपका पिलिकोपोडा या बाइवल्विया। अभी उधर फिगर देख रहे थे इसका, इसका जो बॉडी होता है लेटरली कंप्रेस्ड होता है। हाँ, लोग इसको गांव में सितुहा भी बोलते हैं, हम्म, सीप या सितुहा, ठीक है। घर में भी आप देखे होंगे वो आपका लटका हुआ होता है धागा में, वो कुछ सोई स्ट्रक्चर के रूप में सीप ये आपको पाया जाता है सीप के रूप में। ये जो आपका पेलिसी, पेलिसीपोडा है या बाइवल्विया जो है वो उसमें उसका जो बॉडी होता है वो बाई वॉल्व सेल के, बाई वॉल्व सेल के अंदर पाया जाता है। इसमें ना तो हेड होता है, ना टेंटकल्स होता है, ना आई होता है, और जा और रेडुला भी नहीं होते। मतलब इसमें हेड, टेंटकल्स, आई, जा और रेडुला एब्सेंट होता है। ये अधिकांशतः मैरीन और फ्रेश वाटर होता है, टेरेस्ट्रियल न के बराबर होता है। ये बायलैटरली सिमेट्रिकल होता है। इसका कॉमन उदाहरण है यूनियो, जो कि फ्रेश वाटर मसल्स, मसल्स करते हैं, और माइटिलस जिसमें हम लोग सी मसल्स कहते हैं, या स्पॉन्डिलस जिसको हम लोग इडिबल ओस्टर कहते, या पिंकटाडा जिसको पर्ल ओस्टर कहते। इस तरह से कुछ उदाहरण है यहाँ पर, आप देख लीजिएगा। सबसे ज़्यादा जो है ना मोती समानतः पिंकटाडा ग्रुप से ही बनाया जाता है या प्राप्त किया जाता है, इसलिए इसको हम लोग पर्ल ओस्टर भी बोलते हैं। ऐसे ऑस्ट्रिया से भी पाया जाता बनता है मोती, इसको भी हम लोग पर्ल बोलते, पर्ल ओस्टर, लेकिन सबसे ज़्यादा बनता है पिंकटाडा से। नेक्स्ट है सिफेलोपोडा या साइफोनोपोडा। सिफेलोपोडा या साइफोनोपोडा जो होता है ये भी मैरीन होता है। इसका सेल जो होता है एक्सटर्नल हो सकता है जैसा कि हम लोग देखते हैं नॉटिलस में, या इंटरनल हो सकता है जैसा कि हम लोग सीपिया में देखते हैं। नेक्स्ट आपका एब्सेंट हो सकता है जैसा कि हम लोग ऑक्टोपस में देखते हैं कि है ही नहीं, होता ही नहीं है। इसका जो हेड होता है लार्ज होता है, आई बड़ा होता है और क्लियर होता है। फुट जो होता है वो हेड की तरफ चला आता है और माउथ के चारों तरफ ओरल आर्म के रूप में बदल जाता है।
साथ ही साथ इसमें जो आपका आर्म होता है उस पर सकर्स पाए जाते हैं जो चिपकने में इसको मदद करता है। तो इसका जो फुट होता है हेड रीजन में आ जाता है और हेड के चारों तरफ जो है ना वो क्या करता है, ओरल आर्म बनाता है, जिसके, जिसमें आ, क्या पाया जाता है, सकर्स पाए जाते हैं, सजे हुए होते हैं सकर्स। और ये माउथ को क्या करता है, घेर के रखता है। हेड का जो रीजन होता है उसी में एक टेंटिकल्स का रिंग भी पाया जाता है जो आपको इसको सेंसेशन में मदद करता है। ये बायलैटरल सिमेट्री दिखाता है। इसका जो फुट का पार्ट होता है वो फनल लाइक साइफन बनाता है और वो आपका सामान्यतः उसमें से जेट लाइक जो है ना स्ट्रक्चर के रूप में काम करता है। ये जो आपका टेंटिकल्स है उसके बीच से देखा जाता है कि जो साइफन है वो आपका जेट बनाता है फूड का पार्ट, और वो जेट जो होता है उससे पानी को ये फेंकता है और तेजी से आगे बढ़ता है, मतलब जेट प्रोपल्सन यहाँ पर होता है। लोकोमोशन में वो काफी मदद करता है इसको। साथ ही साथ इसमें कुछ जो आपके होते हैं सेल्स वो मॉडिफाइड हो जाते हैं और वो इंक ग्लैंड के रूप में काम करते हैं, जो कि फुट जो होता है वो आपका मॉडिफाइड होकर क्या बनाया था, फुट आर्म बनाता है और उसके बीच में कुछ जो है ना कुछ हिस्सा इसका मॉडिफाइड हो जाता है और जेट लाइक काम करता है और वाटर को क्या करता है वो वो तेज वो आपका फोर्सफुली फेंकता है। जैसे कि हम लोग इसमें रॉकेट में देखते हैं ना, रॉकेट कैसे आगे बढ़ता है, तो रॉकेट में जो बारूद भरा होता है जब वो जलता है तो उसमें से जो गैस होता बनता है, जलने से बनता है उसका गैस, वो गैस क्या होता है एक छोटे से पत, पतले से छेद से बाहर आता है और जब उससे बाहर आता है तो एक फोर्स डेवलप होता है, थ्रस्ट डेवलप होता है, जिसके चलते रॉकेट आगे बढ़ता जाता है। कुछ हद तक यहाँ भी यही सिद्धांत लागू होता है। ये क्या करता है, पानी को अपने अंदर लेता है और उस जेट जो आपका आर्म के आर्म के बीच में जो जेट पाया जाता है, जो कि फुट का मॉडिफिकेशन होता है कुछ पार्ट का, उससे वो वाटर को तेजी से बाहर निकालता है और ये तेजी से उससे आगे बढ़ता है। प्लस इसमें ये भी कुछ इंक ग्लैंड्स भी पाए जाते हैं कुछ में, आ, कुछ फॉर्म्स में, जो उसको आक्रमण करने में या अपनी सुरक्षा करने में मदद करते हैं। ये क्या करता है, जैसे ही कोई दुश्मन को देखता है या किसी फूड आइटम को देखता है तो अपने बॉडी से जो है ना वो इंक जैसे पदार्थ को बाहर निकालता है और वो जैसे ही बाहर आता है तो जो सामने वाला आपका इसका प्रतिद्वंदी होता है या इसका जो दुश्मन होता है उसको देखने में अक्षम हो जाता है या उसका कीमो रिसेप्टर काम करना बंद कर देता है और अंततः वो क्या होता है, इसके जाल में फंस जाता है। क्योंकि वहाँ पर धुआँ जैसा जो है ना एकदम या इंक जैसा जो है ना पूरा पानी हो जाता है तो उसको कुछ नजर नहीं आता या उसके उसको टेस्ट लेने का जो क्षमता होता है टेस्ट करने का वो भी आपका उसका खराब हो जाता है। इसमें जो डेवलपमेंट होता है डायरेक्ट होता है। कॉमन उदाहरण है इसका सीपिया, लोलिगो, नॉटिलस, ऑक्टोपस जिसको हम लोग डेविल फिश भी बोलते हैं। इसमें अमीनोइड जो होता है वो एक्सटिंक्ट टाइप है, मतलब वो खत्म हो गया है। ये जो नॉटिलस है ये अकेला सिफलॉइड है जिसमें एक्सटर्नल सेल पाया जाता है, लेकिन इंक ग्लैंड इसमें नहीं होता है। ठीक है, नॉटिलस जो होता है उसमें इंक ग्लैंड नहीं होता, लेकिन सेल पाया जाता है। इस क्लास का अकेला ये रिप्रेजेंटेटिव है। फिर है आर्कीलेथियस जो है वो जाइंट अटलांटिक स्क्विड है, जो सबसे बड़ा और भारी लिविंग इन्वर्टिब्रेट्स माना जाता है। इसकी, इसका जो लंबाई होता है करीब करीब पंद्रह फीट पचपन फीट तक का होता है, मतलब करीब तेरह मीटर तक का ये लंबा हो सकता है। और इसका जो आंख होता है वो भी सबसे बड़ा आंख में एक माना जाता है, सबसे बड़ा आंख माना जाता है किसमें, आर्कील्यूथिस में। हाँ, तो ये आपका सबसे भारी और सबसे बड़ा इन्वर्टिब्रेट है जो अभी जिंदा है, आ, उसका नाम है आर्चील्यूथिस। अगला है पर्ल जो होता है, जो हम लोग मोती जो बोलते हैं, मोती दो तरह का बनता है, एक तो आर्टिफिशियल और एक नेचुरल। नेचुरल मोती चूँकि काफ़ी मुश्किल से बनता है, काफ़ी समय में बनता है, इसलिए काफ़ी और कम बनता है, इसलिए ये काफ़ी महँगा माना जाता है और सबसे अच्छा किस्म का माना जाता है। पर्ल जो है वो होता क्या है, मोती क्या होता है, वो कैल्शियम कार्बोनेट है एक तरह का। हम्म, अगर कंपाउंड के रूप में बात करें तो कैल्शियम कार्बोनेट है, जो कि कुछ मोलस्क जैसे कि पिंकटाडा है उसमें पाया जाता है या उसमें बनता है। अब आपके मन में आएगा कि कैसे बनता है पिंकटाडा में। होता क्या है कि कोई बाहरी पार्टिकल्स जो थोड़ा हार्ड हो, जैसे सैंड हो सकता है या कुछ आप बाहर से भी डाल सकते हैं कोई कैल्शियम का बना हुआ, तो वो जब चला जाता है उसके अंदर प्रवेश कर जाता है किसी कारण से, पिंकटाडा के अंदर जो है ना प्रवेश कर जाता है और जाकर वो जो आपका स्किन होता है उस पर गढ़ता है वो। जैसे आपके आंख में धूल वगैरह चला जाए तो कैसे गढ़ता है, तो आप क्या करते हैं, आंसू निकालते हैं। इसी तरह से जब इसके अंदर वो घुस जाता है, बाइवल्विया है ना ये, हाँ बाइवल्व वाला होता है, तो उसमें जब घुस जाता है अंदर में किसी कारण से सैंड पार्टिकल्स नेचुरली, तो जाकर गड़ना शुरू हो जाता है स्किन पर। तो उससे बचने के लिए ये क्या करता है, सिक्रीशन देता है। जैसे कि आप आई में आप आंसू सिक्रीशन दे रहे थे, ऐसे ही वहां पर वो सिक्रीशन देता है किसका, कैल्शियम कार्बोनेट का, जो काफी चिकना होता है और वो उसके चारों तरफ जम जाता है, चारों तरफ जो है ना उसको लपेट देता है। इसी तरह से वो करता जाता है, करता जाता है और अंततः कुछ साल में मोती बन जाता है। लेकिन इसके बनने के दौरान उसको अंततः दिक्कत होने लगता है और वो मर जाता है या समाप्त हो जाता है। हम लोग जो है कृत्रिम मोती भी बनाते हैं या प्राप्त करते हैं, उसमें क्या करते हैं, बालू या कुछ और पार्टिकल्स को हम लोग प्रवेश करा देते हैं इसके अंदर, और वो फिर क्या करता है, अपने से मोती बना देता है। तो हम लोग आ, मोती भी उसी तरह से बनाते हैं जिस तरह से नेचुरल रूप में बनता है, लेकिन नेचुरल रूप में चूंकि काफ़ी दिन में बनता है, अपने से धीरे धीरे बनता है, तो काफ़ी अच्छे क्वालिटी का होता है। अब इरिटेशन होने के कारण इसका जो मेंटल है उससे सिक्रीशन निकलता है, किसका, कैल्शियम कार्बोनेट का, जो कि उसको घेरता था और घेर के अंततः हमको मोती के रूप में मिल जाता है। अगला है एक जापान में एक जगह है टोबा, ठीक है, वहां पर कोकिची मिकीमोटा मोटो जो है, कोकिची मिकीमोटो वहाँ के रहने वाले थे, उनको हम लोग फादर ऑफ पर्ल इंडस्ट्री कहते हैं, क्योंकि बड़े पैमाने पर मोती का उत्पादन जो है ना में उनका बहुत बड़ा योगदान है। पहले कभी-कभी लोगों को जो है ना मोती मिल जाता था सी वगैरह में तो खुश हो जाते थे, लेकिन ये वो बड़े पैमाने पर मोती का उत्पादन का अगर जो बात किया गया तो इनके द्वारा शुरुआत में किया गया, और इसलिए इनको पर्ल इंडस्ट्री का फादर कहते हैं। कहाँ के रहने वाले हैं? टोबा, ये टोबा आपका जापान में एक जगह है, वहीं के रहने वाले हैं। कौन? कोकिची मिकीमोटो। अगला है नियोप्लीना को हम लोग कनेक्टिंग लिंक बोलते थे एनालिडा और Mollusca के बीच में, अगर थोड़ा सा भी पीछे याद होगा तो क्यों बोलते थे, और इसको लिविंग फॉसिल्स भी बोलते हैं। इसके साथ जो भी इस पृथ्वी पर आए थे ऑर्गेनिज्म वो विलुप्त हो गया है, अब नहीं पाया जाता है। तो इसको हम लोग कनेक्टिंग लिंक क्यों बोलते हैं? तो आपको बताए थे कि कुछ कैरेक्टर इसमें एनालिडा का होता है और कुछ कैरेक्टर किसका होता है, Mollusca का होता है। एनालिडा का जो प्रमुख कैरेक्टर है वो कौन-कौन है? तो मेटामेरिक सेगमेंटेशन इसमें पाया जाता है, ठीक है, आपको बताए। प्लस इसमें नेफ्रिडिया पाया जाता है और तो और इसमें ट्रोचोफोर लार्वा बनता है। तो ये तीन प्रमुख कैरेक्टर्स हैं जिसके चलते इसको एनालिडा के नज़दीक माना जाता है। मेटामेरिक सेगमेंटेशन होना, नेफ्रिडिया का पाया जाना और ट्रोचोफोर लार्वा का बनना। लेकिन Mollusca के तरफ भी जो है ना ये जाता है, और वो जाने का कारण क्या है, इसमें रेडुला का पाया जाना, इसमें रेडुला का पाया जाना, ठीक है, या और मेंटल का पाया जाना, मेंटल भी इसमें बनता है या पाया जाता है, प्लस इसमें सेल पाया जाता है। ये तीन कैरेक्टर्स जो हैं वो इसको Mollusca के तरफ ले जाते हैं। अगला है ग्लोचिडियम लार्वा जो है यूनियो का, वो इक्टोपैरासाइट्स होता है मछलियों के फीस पर, और मेटामॉर्फोसिस वही करता है जिससे अंततः मछलियां जो है ना वो समाप्त हो जाती हैं एक या मरने लगती हैं, ठीक है। अगला है हाँ साइप्रिया या काउरी। ये जो है ना आ, कौड़ी आप पहले सुनते होंगे, इसी को हम लोग कौड़ी बोलते थे। इसलिए अभी भी जो है ना लोग कई बार घर में गांव में जो बोलते हैं ना वो बोल देते हैं कौड़ी के भाव में बेच दिया। कौड़ी का भाव क्या था, कौड़ी क्या था भाई? कौड़ी जो है ना वो आपके साइप्रिया का कवच होता था, और चूंकि अच्छा लगता था, सुनहला होता था, तो पहले जो भी बिजनेस होता था पुराने समय में, आप सुनते होंगे मोहनजोदड़ो हड़प्पा से के समय में जो होता था, उन सब में जो यूज किया जाता था पैसा के रूप में लेन देन में, वो कौड़ी किया जाता था। हम्म? कुछ ही बोलते हैं? तो जिसको कौड़ी बोलते थे हम लोग, वो क्या होता था, कवच था इसका साइप्रिया का, जो कि पहले सेल मनी के रूप में यूज होता था। और इसे हम लोग लेन देन में, जैसे सामान का जो विनिमय अभी करते हैं हम लोग, लेन देन करते हैं, सामान खरीदते हैं बेचते हैं, उसमें जो पैसा देते हैं अभी मेटल का या फिर कागज का, ऐसा पहले हम लोग कौड़ी को देते थे, हम्म, इसके कवच को देते थे। तो ये Mollusca था। Mollusca में थोड़ा कुछ एक फिगर है, देख लेते हैं। सीपिया है, हम्म, सीपिया आपको ये नजर आता होगा या देखे होंगे आप फिगर वगैरह में भी। और ये ऑक्टोपस, ऑक्टोपस जो है आपको यहाँ पर ऑक्टोपस नजर आएगा, वो जो आपका इसमें पैर जैसा जो नजर आ रहा है ओरल आर्म, वो है रियली में क्या, इसका फुट का मॉडिफिकेशन है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा कि ऑक्टोपस में जो फुट जैसा नजर आ रहा है, अरे वो ओरल आर्म जो नजर आ रहा है वो है क्या, उसका फुट का मॉडिफिकेशन है। इसमें आ, कुछ जो होता है वो आपका वो साफ साफ नजर आएगा। यहाँ पर जेट नुमा रचना भी इसमें पाया जाता है, लेकिन अभी नहीं दिखा पा रहे हम। तो ये आपको मोलस्क का बात था, मोलस्क समाप्त हो गया। किसी को अगर कुछ।